B A B com B S C M A M com करें विश्व की सबसे बड़ी यूनिवर्सिटी इग्नू से। सॉल्व असाइनमेंट्स और गाइड बुक्स प्राप्त करें। संपर्क करें Mahakal computers, DAV PG college के पास, पंच मंदिरा मोड़ से दाहिने, सिवान।
नमस्कार, स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं LIVE10NEWS और मैं कीर्ति। सिवान में मोहम्मद shahabuddin के बेटे ओसामा के नाम पर पैसा मांगा जा रहा है। ये पैसे सोशल मीडिया के फेसबुक पर फेक अकाउंट बनाकर मांगे जा रहे हैं। हालांकि ओसामा ने कहा कि ये सारे सोशल मीडिया अकाउंट फर्जी हैं, उनका किसी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर कोई अकाउंट नहीं है। उन्होंने किसी से सोशल मीडिया के जरिए पैसा नहीं मांगा है। ओसामा साहब अभी शहर से बाहर है, वापस लौटने पर सिवान जिला प्रशासन से इसको लेकर शिकायत करेंगे। ओसामा साहब ने लोगों से भी अपील की कि फर्जी मैसेज से बचें। आपको बता दें कि पूर्व सांसद मोहम्मद shahabuddin के बेटे ओसामा भी वर्तमान में राजनीति में हाथ आजमा रहे हैं। सिवान के पूर्व सांसद shahabuddin के बेटे ओसामा ने कहा कि लोगों से अपील है कि वो इस तरह की फर्जी मैसेज को न देखें, इग्नोर करें, इससे बचें। इस तरह की फेक आईडी बनाकर मुझे बदनाम करने की कोशिश रची जा रही है। बताया जा रहा है कि एक व्यक्ति को ओसामा साहेब के नाम से कई बार मैसेज भी आया है। इस मैसेज में लिखा गया है कि मुझे छपरा के एक आदमी का मैसेज आया है, उसको कुछ खर्चा भेजना है। मैसेज में दस हजार रुपए की डिमांड भी की गई है। बड़ी बात यह है कि उस व्यक्ति को एक ही मैसेज कई बार आया है। गौरतलब है कि कुछ दिन पहले भी ऐसे ही आरजेडी के खिलाफ ओसामा साहब के नाम से फेक मैसेज फैलाया गया था। दरअसल ओसामा के नाम से एक फेक व्हाट्सएप के जरिए आरजेडी के खिलाफ आपको बता दें जहर भी उगला गया था। मैसेज में कहा गया था कि अम्मी जो सोच रही हैं वो बोलेंगी, मगर मुझे राजद पसंद नहीं है, अब सब कुछ अम्मी के ऊपर है। बता दें कि पूर्व सांसद shahabuddin की मौत के बाद लोग ओसामा को उनके रूप में लगातार देख रहे हैं और उनकी छवि ओसामा में वो कहीं ना कहीं तलाशते हैं। लोगों का मानना है कि वो सिवान पर अपने पिता की तरह राज कर सकेंगे। हालांकि बड़ी बात यह है कि उनकी मौत के बाद भी परिवार का दबदबा सिवान और आसपास के इलाके पर कम नहीं हुआ है। फिलहाल के लिए बस इतना ही। वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर जरूर करिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।